Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. Friends, आज अगेन आपके सामने टेंथ स्टैंडर्ड के लिए जो हमारा मैथ सब्जेक्ट का पार्ट वन यानी अलजेब्रा सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर वन जो चल रहा है, जिसका नाम है लीनियर इक्वेशन इनटू वेरिएबल, आज हम इस चैप्टर का आगे का लेक्चर कंटिन्यू करेंगे जो कि होने वाला है लेक्चर नंबर एट। जी हाँ दोस्तों, काफी बड़ा चैप्टर है, इसके लिए हम लोग इसको यूनिक यूनिक तरीके से और आपको हर एक कंसेप्चुअल नॉलेज, हर एक टॉपिक को एक्सप्लेन कर रहे हैं। इसके लिए आज आठवां लेक्चर पे पहुंच गए और आज भी हमारा चैप्टर कंप्लीट नहीं होगा, लगभग एक लेक्चर और लग जाएगा हमारे इस चैप्टर को कंप्लीट होते होते। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि आप सोच सकते हो कि हम कितनी बारीकी से और कितना ज्यादा डीप में आपको एक एक चीज एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो आज लेक्चर नंबर एट में हमें पढ़ना है दोस्तों एक और बेहतरीन प्रैक्टिस सेट जिसका नाम है दोस्तों प्रैक्टिस सेट नंबर वन पॉइंट फोर। अभी जो प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट फोर है ये थोड़ा यूनिक है, है तो ये साइमल्टेनियस इक्वेशन जो हमने फर्स्ट एक्सरसाइज में सॉल्व किया है, फर्स्ट प्रैक्टिस सेट में सॉल्व किया है। आपको याद होगा कि एक के नीचे एक इक्वेशन को रखना है, फिर देखना है उसके कोएफिशिएंट मैच हो रहे हैं नहीं हो रहे तो किसी को मल्टीप्लाई करो, मैच करवाओ, फिर उसको प्लस या फिर माइनस करो, सॉल्व करो, किसी एक एक्स का या फिर वाई का वैल्यू निकाल लो, फिर दूसरे में पुट ऑन कर दो, हमारा वैल्यू निकल जाता है एक्स और वाई का। सेम उसी प्रकार यहाँ पे भी वही चीज है, लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि ये जो चीजें दिख रही है आपको ये अपॉन में दिख रहे हैं, x upon this, five upon x, ये अपॉन ये, तो ये अपॉन वाली चीजें कैसे सॉल्व होगा, मतलब थोड़ा लॉजिकल सोचो यार, मतलब ये बहुत ज्यादा क्रिटिकल हो जाएगा हमारे से लिए सॉल्व करना। तो जब हम सोचेंगे कि यार इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए, तो इसीलिए हमने डाल दिया है इसमें बीच में सब्स्टिट्यूशन, यानी कि हम क्या करने वाले हैं कि इसमें से जो ये अपॉन अपॉन वाली चीजें हैं इसको सब्स्टिट्यूट करेंगे किसी एक अल्फाबेट के साथ। एक्स ले लो, एक्स तो ऑलरेडी दिया है तो एक्स और वाई नहीं ले सकते, लेकिन ए बी सी डी से लेके जितना भी है आपका एक्स और वाई छोड़ के कुछ भी आप ले सकते हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बस आप लोग को एक काम करना है, ये जो यूनिक एक्सरसाइज है, यूनिक जो प्रैक्टिस सेट है, इसको आप एंड तक देख लो। टोटल चार एग्जाम्पल है, चार में से तीन कराने वाला हूं, एक आपके लिए छोड़ूंगा ताकि आप लोग थोड़ा सा होमवर्क कर पाओ, ठीक है। चलो आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं बेहतरीन तरीके से। चलिए आ जाते हैं सबसे पहले टॉपिक के ऊपर। अब यहां पे आपको देखना है, क्या देखना है, सबसे पहले जब आप नजर डालोगे तो क्या दिया है, two upon x minus three upon y, यहां पे भी एट अपॉन एक्स है और ये फाइव अपॉन वाई, मतलब समथिंग अपॉन एक्स है और समथिंग अपॉन वाई है। तो मैं मान लेता हूं लेट, क्या मान लेता हूं कि let one upon x is equal to m, ये मान लिया मैंने, और one upon y is equal to n, ये मैंने मान लिया कि जब भी ये वन अपॉन एक्स मुझे दिखेगा, वन कहां है, ऊपर तो वन हो सकता है ना, कुछ भी anything multiply by one is that thing only, ठीक है ना। तो इसके लिए हमने वन अपॉन एक्स को एम माना और वन अपॉन वाई को मैंने क्या माना, एन माना। समझ में आ रहा है, बहुत सिंपल है। अब इसको सॉल्व करो, कैसे सॉल्व होगा ध्यान से देखना। पहला एग्जांपल तो और ज्यादा ध्यान से देखना दोस्तों, अगर आप ये चीज देख पा रहे हो तो बहुत ज्यादा इजी लगेगा आपको, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान से देखो, यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे ये हो रहा है कि मैंने वन अपॉन एक्स की जगह पे एम मान लिया है, वन अपॉन वाई के जगह पे एन मान लिया है। तो ये जो टू अपॉन एक्स है ये कैसे बन जाएगा, ये टू अपॉन एक्स मतलब क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स इसमें से गायब हो गया तो सिर्फ टू बचेगा, तो टू और ये एम, ये क्या बन जाएगा, टू एम बन जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया, बीच में माइनस है, फिर ये थ्री बाय वाई है, थ्री बाय वाई मतलब three multiply by one by y, तो one by one, one by y जो है एन है, तो ये हो जाएगा माइनस, माइनस बीच में है तो ये बन जाएगा थ्री एन, क्योंकि एन के जगह पे ही है ना वन बाय वाई, तो यहाँ पे थ्री एन के जगह पे अगर मैं आपको करके दिखाऊं कि ये हो क्या रहा है, ठीक है ना, अगर मैं आपको करके दिखाऊं तो ये एन को मैं हटाऊं और एन के जगह पे वैल्यू क्या है मेरा, एन के जगह पे वैल्यू है वन बाय वाई, तो इसमें वन बाय वाई अगर मैं डालूंगा तो three multiply by one by y मतलब थ्री बाय वाई ही होता है, मतलब वही वैल्यू है वो, बस हमने क्या किया, तोड़ दिया उसको, क्या तोड़ दिया कि वन बाय वाई की जगह पे मैं एन डाल दूंगा। समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर है, ठीक है। चलो।
अब आ जाते हैं वापस से स्टेप पे, तो ये टू एम हो जाएगा, ये क्या बन जाएगा, माइनस थ्री एन बन जाएगा, इज इक्वल टू क्या है, फिफ्टीन है। ये हो गया पहला इक्वेशन, ठीक है, इसको मैं मान लूंगा इक्वेशन नंबर वन। समझ में आ रहा है, और कुछ नहीं है। दूसरा है देखो ये एट अपॉन एक्स है, तो ये वन बाय एक्स को तो मुझे पता है एम बोलते हैं, तो ये एट अपॉन एक्स क्या बन जाएगा, एट एम बन जाएगा, तो लिख दो इसके नीचे एट एम, ठीक है। दूसरा क्या बन जाएगा, ये प्लस है बीच में तो प्लस आ जाएगा, ये फाइव अपॉन वाई है तो वन अपॉन वाई तो एन है, तो ये हो जाएगा फाइव एन, ये बन जाएगा five n, that will be equal to क्या है, सेवेंटी सेवन दिया हुआ है, इसको मैं मान लूंगा इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। अब यहां पे क्या करना है, आपको ये चीज देखना है कि क्या कुछ वैल्यू के, यानी कि कुछ या तो m है या तो n है, तो m के या फिर n के दोनों में से किसी एक के कोएफिशिएंट यानी नंबर सेम है क्या, ताकि हम लोग इसको आगे प्लस माइनस कर पाए, साइमल्टेनियस मेथड से सॉल्व कर पाए। तो यहाँ पे आप देखोगे ये m के पास टू है, ये m के पास एट है, ये n के पास थ्री है, ये m के पास फाइव है, तो किसी का सेम नहीं है तो मेरे को सेम बनाना पड़ेगा। तो ये इजी लग रहा है मुझे बनाने के लिए, ये टू है ना, ये एट है, तो अगर मैं ये पूरे को, ये पूरे को मैं क्या करूं दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान दो, ये पूरे को मैं अगर फोर से मल्टीप्लाई कर दूं ये पूरे इक्वेशन को, तो ये क्या बन जाएगा, ये एट बन जाएगा, ये ट्वेल्व बन जाएगा, ये फिफ्टीन फोर सिक्सटी बन जाएगा। तो ये एट तो बन जाएगा ना, तो ये एट और ये एट कैंसिल हो सकता है। तो हम मैं क्या करूंगा, यहां पे मैंने क्या किया, एक तरीके से मल्टीप्लाई किया, तो ये फोर मल्टीप्लाई बाय टू क्या बन जाएगा, नया इक्वेशन बनेगा eight m minus three n, ठीक है, इज इक्वल टू, सॉरी माफ करना गड़बड़ हो गया, ये एट एम हो गया, four multiply by two eight m हो गया, ये पूरे के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है ना, ये पूरे के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो four multiply by two eight m, four multiply by three n कितना हो जाएगा ट्वेल्व एन, और ये फोर मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन कितना हो जाएगा सिक्सटी हो जाएगा। ये आ जाएगा हमारा एक नया इक्वेशन जिसको हम लोग बोलेंगे इक्वेशन नंबर थ्री। नेक्स्ट ये जो चीज है इसको मैंने कुछ नहीं किया तो एज इट इज रहेगा, plus five n is equal to seventy seven, as it is रहने वाला, इसका नाम इक्वेशन नंबर टू ही था। अब इसको आप सॉल्व कर लो साइमल्टेनियसली, कैसे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मुझे माइनस करना पड़ेगा तभी ये कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस होगा तभी कैंसिल होगा, तो ये माइनस होगा तो यहाँ पे माइनस आएगा, यहाँ पे भी माइनस आएगा, तो minus seventy seven plus sixty कितना हो जाएगा, माइनस सेवनटीन हो जाएगा, that will be equal to ये माइनस और ये माइनस, तो माइनस ट्वेल्व एन और माइनस फाइव एन, तो फाइव एन कितना हो जाएगा, बारह और पांच सत्रह हो जाएगा, ठीक है, तो माइनस सेवनटीन एन। समझा कैसे हुआ, क्या किया ये, ये माइनस है ना, ये माइनस है, तो ये माइनस ये माइनस मिलकर प्लस हो जाएंगे ना, तो बारह प्लस पंद्रह सत्रह और दोनों माइनस है, इसके लिए एक माइनस का साइन आएगा तो माइनस सेवनटीन एन, और ये तो कैंसिल हो जाएगा, eight n eight m minus eight n cancel हो गया। तो क्या बच रहा है मेरे पास, मेरे पास सिर्फ बच रहा है minus seventeen n is equal to minus seventeen, तो देयरफॉर एन का वैल्यू कितना आ जाएगा, n will be equal to minus seventeen divide by minus seventeen, तो हमारा एन का वैल्यू हो जाएगा n will be equal to one. हमने क्या निकाल लिया दोस्तों, एन का वैल्यू निकाल लिया, ठीक है, एन वैल्यू मिल गया। अब एम निकालना है तो मैं किसी एक इक्वेशन में डाल दूंगा, तो इक्वेशन नंबर वन मेरा जो ओरिजिनल वाला है उसमें मैं डाल देता हूं, तो पुट इन इक्वेशन नंबर वन, मैंने क्या डाल दिया, इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दिया। तो क्या है इक्वेशन नंबर वन, पहले लिख लो इसको, टू एम माइनस थ्री एन, ठीक है, two m minus three n is equal to fifteen, ये मेरा ओरिजिनल इक्वेशन है, ठीक है। इसमें मैं क्या करूंगा, एन के जगह पे वन डालूंगा, तो टू एम तो सेम वैसे ही रहेगा, लेकिन एन के जगह पे मैं क्या डालूंगा, वन डालूंगा, मतलब three multiply by one is equal to fifteen. इसको सॉल्व कर लो दोस्तों, सॉल्व कर लो, two m minus three is equal to fifteen, तो ये माइनस थ्री उधर जाएगा फिफ्टीन के साथ तो प्लस हो जाएगा, तो मतलब two m is equal to fifteen plus three eighteen हो जाएगा, तो two m is equal to eighteen, तो therefore m will be equal to eighteen divide by two, eighteen by two हो जाएगा, तो एटीन बाई टू कितना होता है, नाइन होता है, तो हमें यहां से मिल गया एम का वैल्यू नाइन, तो मुझे एम मिल गया एन मिल गया, यही तो निकालना था हमें, एम मिल गया और एन निकल गया, यही तो निकालना था, हो गया ना खत्म। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखो, यहाँ पे लोग गलती करते हैं, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि उनको ये रहता है कि उनको बस एम और एन निकालना है, यानी एक्स और वाई निकालना है, यहाँ पे एम और एन है, एम और एन निकालना है, लेकिन आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि यहाँ पे हमने एक चीज किया हुआ है पहले से, क्या, सब्सटीट्यूट। यहाँ पे हमने ये माना था कि वन बाय एक्स एम है, वन बाय वाई एन है, तो उसको वापस से रीसब्सटीट्यूट करना पड़ेगा ना। जब हमने कोई चीज को लिया था कि ये इज इक्वल टू ये है तो उसको वापस से देना पड़ेगा ना। हमने अगर दस रुपया किसी से उधार लिया है तो वापस दस रुपया करना पड़ेगा कि नहीं, कि बेशरम बन जाओगे, मैं नहीं दूंगा जाके जो करना है कर ले, ऐसा तो नहीं करोगे ना भाई। तो आगे हमको क्या करना है कि जिससे लिया था ना उसको वापस देना पड़ेगा, तो एन और एम का वैल्यू उठा के वापस डाल दो इस इक्वेशन नंबर स्टार में, इसको मैं मान लेता हूं स्टार इक्वेशन, तो डाल देता हूं। तो पुट, यहां पे लिख दो put m n in star, in star, star में डाल दिया मैंने। तो क्या है स्टार मेरा कि वन बाय एक्स जो होता है वो एम होता है, ठीक है, और वन बाय वाई जो होता है वो एन होता है, ये हमने माना हुआ है। तो हमें पता है कि one by x is equal to m, m कितना है हमारे पास, नाइन है, तो यहां पे हम लोग को एक्स उधर जाएगा नाइन नीचे आएगा, तो x is equal to one upon nine आ गया, ठीक है। वैसे यहां पे भी one by y is equal to n, n का वैल्यू कितना है, वन है, तो one by y is equal to one, तो therefore y will be equal to one upon one. तो यहां से हम लोग को मिल गया x is equal to one upon nine और y is equal to one. This is your final answer. क्या आ जाएगा, ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि यार आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। इससे ज्यादा सिंपल तरीका नहीं है दोस्तों कोई भी चीज को एक्सप्लेन करने का। तो one upon nine comma one is your correct answer. Clear है? समझ में आ गया कि हमने क्या किया कि पहले उसको रिसब्स्टिट्यूट, पहले सब्स्टिट्यूट किया, उसके बाद एम और एन जिसको भी हमने माना था, एम माना था एन माना था, उसका वैल्यू निकाल लिया और फिर वापस से उसमें डाल दिया। तो हमें एक्स और वाई जो ओरिजिनल चाहिए था, हमें एक्स और वाई का वैल्यू तो हमने निकाल लिया one by nine comma one. है कि नहीं? सिंपल, क्लियर है? आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर। चलो आगे बढ़ जाते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लग रहा होगा दोस्तों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, ये ten by x plus y है plus two upon x minus y है, मतलब यहां पे भी नीचे एक्स प्लस वाई, यहां पे भी एक्स माइनस वाई, दोनों जगह है। तो मैं एक सब्स्टिट्यूट कर सकता हूं, क्या कर सकता हूं, लेट, ठीक है, क्या कर सकता हूं मैं, सब्स्टिट्यूट कर सकता हूं, क्या कर सकता हूं, let one upon x plus y को मैं मान लेता हूं एम, एम मान लो, एबीसीडी कुछ भी मान लो, मैं मेरे को एम और एन अच्छा लगता है, एक्स और वाई के बाद जो चीज अच्छा लगता है मुझे एम और एन अच्छा लगता है, उसके बाद ए और बी अच्छा लगता है। तो जो आपको अच्छे लगता है, पी क्यू लिखना है पी क्यू लिख सकते हो, एस टी लिखना है एस टी लिख सकते हो, लेकिन ऐसा लिखो कि आपको रिकॉग्नाइजेशन हो जाए कि समझ में आए कि हाँ मैंने क्या लिया था, वो भूल ना जाओ, ठीक है। तो वन बाय एक्स को मैंने एन एम मान लिया और one upon x minus y को मैं मान लिया, दूसरा एक्स माइनस वाई है ना, तो वन अपॉन इसको मैंने एन मान लिया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब वैल्यू पुट ऑन करो, क्या हो जाएगा, इसको मैं मान लेता हूं ये इक्वेशन नंबर स्टार है, ठीक है। अब ये one upon x plus y है तो ये क्या हो जाएगा, ten upon x plus y है तो ये क्या हो जाएगा, टेन एम, तो ये हो जाएगा हमारा टेन एम बीच में क्या है, प्लस है तो प्लस आ गया। ये two upon x minus y है तो one upon x minus y तो एन है तो ये हो जाएगा टू एन, ये क्या बन जाएगा, टू एन बन गया और इज इक्वल टू फोर। इसको मैं मान लूंगा इक्वेशन नंबर वन, मान लिया। दूसरा क्या है, फिफ्टीन अपॉन एक्स प्लस वाई, तो एक्स प्लस वाई तो मेरा एम है तो ये हो जाएगा फिफ्टीन एम, ये क्या बन जाएगा, फिफ्टीन एम बन गया। ये minus five x minus y है तो एक्स माइनस वाई को मैंने एन माना है तो ये बन जाएगा minus five n is equal to minus two, इसको मैं मान लूंगा इक्वेशन नंबर टू, समझा। अब इसको सॉल्व करते हैं, लेकिन सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या ये जो दोनों इक्वेशन है, ये जो दोनों ही इक्वेशन है कि क्या इस दोनों में कोएफिशिएंट सेम आ रहे हैं क्या। तो आप यहाँ पे आप नोटिस करो कि यहाँ पे कोई भी ऐसा चीज नहीं जिसमें आ, हमारे जो कोएफिशिएंट है वो सेम आ रहे हैं, कोई भी नहीं है। इसमें दस है, इसमें पंद्रह है, इसमें दो है, इसमें पांच है। तो मैं क्या करता हूँ ना, यहाँ पे मुझे ना कुछ भी ऐसा सॉल्यूशन नजर नहीं आ रहा है कि यार मैं ऐसा क्या एक को मल्टीप्लाई करूं, तो मुझे दोनों को किसी न किसी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूं, अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगाओगे तो यहाँ पे मैं करता हूं, ये ऊपर वाले को मैं पूरे को फाइव से मल्टीप्लाई करता हूं, ठीक है, और ये नीचे वाले को पूरे को टू से मल्टीप्लाई करता हूं। ऐसा क्यों किया मैंने, ऐसा क्यों किया, देखो ध्यान से। अगर मैं ये फाइव से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो ये फाइव टेन फिफ्टी हो गया और ये फाइव टू टेन हो गया, मतलब ये वाला टेन बन जाएगा, ये वाला टेन बन जाएगा, और नीचे में देखो टू मल्टीप्लाई फिफ्टीन ये थर्टी बन गया, लेकिन टू मल्टीप्लाई फाइव टेन, तो ये टेन ऊपर टेन नीचे टेन, दोनों टेन बन जाएंगे। तो इसके लिए मैंने ये टू और फाइव था ना, तो मैंने क्रॉस में ये ऊपर टू था नीचे फाइव था, तो अगर मुझे सेम बनाना है तो मुझे ऊपर वाले को फाइव से करना पड़ेगा क्रॉस में, देखो ये फाइव ये फाइव ये टू ये टू, तो मेरे को क्रॉस में ऐसा करना पड़ेगा। और इसी को बोलते हैं लॉजिकल थिंकिंग। अगर आप सोच पा रहे हो कि मैं ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि दोनों को सेम कर पाऊं, ठीक है, तो हमने टू को फाइव मल्टीप्लाई कर दिया और फाइव को टू मल्टीप्लाई किया, दोनों का ही आंसर टेन आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे डालना है वैल्यू, ठीक है। देखो फाइव फाइव टेन कितना हो जाएगा, नया इक्वेशन बनाओ, five multiply by ten is fifty m plus five multiply by two n is five two कितना होता है ten, ten n is equal to five four कितना होता है ट्वेंटी, ये बन जाएगा नया equation, equation number three. Two multiply by fifteen is thirty m, ठीक है, two multiply by five is ten n, बीच में क्या है माइनस है तो ten n is equal to two multiply by minus two is minus four आ गया। इसको अभी सॉल्व करते हैं, ये इक्वेशन नंबर फोर हो जाएगा, नया इक्वेशन, ठीक है। इसको आप सॉल्व करते हैं। अब मुझे बताओ क्या करना पड़ेगा, ये प्लस टेन माइनस टेन अपने आप कैंसिल हो रहा है, मुझे माइनस करना नहीं पड़ेगा, यहाँ पे मुझे प्लस करना पड़ेगा। तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी प्लस माइनस फोर, तो ट्वेंटी प्लस माइनस फोर मतलब twenty minus four, twenty minus four यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटीन, बीच में इक्वल टेन और ये माइनस टेन क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, ये फिफ्टी और थर्टी प्लस हो जाएगा तो ये हो जाएगा एटी एम, ठीक है। तो therefore m will be equal to sixty by eighty, ठीक है, सिक्सटी बाय एटी हो जाएगा, करेक्ट है, सही जा रहा हूं ना यार, गलत तो नहीं जा रहा हूं ना, चेक कर लेना यार, कभी हो जाता है हमसे। तो यहाँ पे m का वैल्यू मुझे मिल जाएगा सिक्सटीन वन सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव एटी, मतलब वन अपॉइंट फाइव आंसर आएगा। M का वैल्यू मुझे मिल गया वन अपॉइंट फाइव, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, किसी एक को उठा के डाल देता हूं, पुट इन, पुट इन किसमें डालू बताओ, कौन सा इजी है, वन वाला लाता हूं, ओरिजिनल वन, पहला वाला जो है ना ओरिजिनल है ना, पुट इन वन। तो हमारा इक्वेशन क्या है, ten m plus two n is equal to four, ये मेरा क्या है ओरिजिनल इक्वेशन है। अब इसमें मुझे एक वैल्यू मिल गया है, m के जगह पे मैं फाइव, वन बाय फाइव डाल सकता हूँ, वन बाय फाइव, हाँ फाइव गलती से मत डालना। तो ये m के जगह पे मैं क्या डालूंगा वन बाय फाइव, ठीक है, m के जगह पे मैं क्या डालूंगा One by five plus two n is equal to four. अब इसको सॉल्व कर लो, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, कट गया, ऊपर टू बच रहा है खाली, तो two plus two n is equal to four, ये टू उधर जाएगा फोर के पास तो माइनस हो जाएगा, यानी कि two n is equal to four minus two यानी टू, तो therefore n will be equal to two by two, तो आपको एन का वैल्यू मिल जाएगा वन। क्या मिल गया? एन का वैल्यू वन मिल गया। एन का वैल्यू क्या मिल गया? वन मिल गया। आ गया क्या आंसर? एम आ गया, एन आ गया, आ गया क्या? खत्म करेगा नहीं। हमको एक्चुअल में क्या चाहिए? एम और एन तो हमारा क्या है? सब्स्टिट्यूशन है, अभी रीसब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। तो मैं क्या लिखूँगा यहाँ पे कि पुट एम और एन का value in equation number star. मैंने एम और एन का वैल्यू अभी स्टार में डालना है, तो लिख दो स्टार क्या है मेरे पास कि वन बाय एक्स जो है वो मैंने माना है, sorry one by x plus y है, वन बाय एक्स प्लस वाई जो है उसको मैंने माना है एम, ठीक है, और one by x minus y जो है इसको मैंने माना है एन, यही माना है, करेक्ट है, one by x minus y is equal to n, तो one by x plus y is equal to m, m के जगह पे क्या लिखना है? वन बाय फाइव, आंसर निकाला हुआ है ना, m, m is equal to one by five निकाला हुआ है, तो लिख दो एम के जगह पे क्या लिखोगे? वन बाय फाइव, ठीक है, ये लिख दिया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? देखो बहुत क्रिटिकल कंडीशन होते जा रहा है अभी, समझ में आ रहा है? अब, अब असली खेल शुरू हो रहा है <laughs> अब असली खेल शुरू हो रहा है। अब देखो ध्यान से, one upon x minus y is equal to क्या है? एन, एन के जगह पे क्या वैल्यू है? वन। अब अभी भी आप यहाँ पे देखो, अभी भी आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे एक आंसर नहीं निकल सकता क्योंकि मुझे एक्स और वाई का वैल्यू नहीं पता है। देखो अब यहाँ पे दूसरी बार साइमल्टेनियसली सॉल्व करना पड़ेगा, ये लॉजिक है, यही असली खेल है इस क्वेश्चन का, और एक क्वेश्चन पूरे बोर्ड एग्जाम में ऐसा पूछेगा, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। अब देखो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाइव मल्टीप्लाई इससे हो जाएगा, तो ये फाइव इज इक्वल टू ये x plus one, x plus y, one से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वाई, तो हमारा एक नया इक्वेशन बन गया x plus y is equal to five. समझ में आ रहा है? सेम उसी प्रकार ये एक्स माइनस वाई वन के पास मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? One is equal to x minus y, तो देयरफॉर एक मिनट, एक मिनट ना, इसको थोड़ा सा बीच में लाइन खींच देता हूँ। हाँ अब देखो ध्यान से, ये one is equal to x minus y हो जाएगा, तो therefore x minus y is equal to one. अब ये देखो दो इक्वेशन मिल गए हमें, एक ये इक्वेशन एक ये इक्वेशन। अब दोनों को मैं सॉल्व कर सकता हूँ एक के नीचे एक, लिख दो आप दोनों को, तो x plus y is equal to five ये मेरा एक इक्वेशन है, दूसरा x minus y is equal to one ये मेरा एक इक्वेशन है। दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, प्लस की माइनस, जो आपको करना है करो क्योंकि दोनों के इक्वेशन सेम है। तो ये प्लस माइनस वाई कैंसिल हो जाएगा, तो मैं प्लस ही करता हूँ चुपचाप, तो ये फाइव प्लस वन हो जाएगा सिक्स इज इक्वल टू, ये plus y minus y cancel हो गया, x plus x two x, तो यहाँ से मिल मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, x is equal to six upon two, तो देयरफॉर मुझे एक्स का वैल्यू मिल गया थ्री। एक्स का वैल्यू क्या मिल गया दोस्तों, थ्री मिल गया, करेक्ट है, एक्स का वैल्यू थ्री मिल गया। अब एक और चीज निकालना है, वाई निकालना है, तो मैं क्या करूँगा, किसी एक में डाल देता हूँ, इसका नाम मैं रख देता हूँ, कितना इक्वेशन हुए हमारे, तीन चार हो चुके हैं, इसका मैं इक्वेशन नंबर फाइव नाम रख रहा हूँ, इसका नाम रख रहा हूँ इक्वेशन नंबर सिक्स। नाम रखना जरूरी इसलिए क्योंकि पुट करने के टाइम बोलना पड़ता है ना कि मैं इसमें पुट कर रहा हूँ, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे अभी लिखूँगा कि पुट इन इक्वेशन, किसमें डालूँगा बताओ, पाँच में डाल देता हूँ, इक्वेशन नंबर पाँच में डालो, ठीक है, यहाँ पे सॉल्व करता हूँ लास्ट, इक्वेशन नंबर पाँच क्या है हमारा, ये वाला x plus y is equal to five, इसमें मुझे x का वैल्यू थ्री मिल गया, x की जगह पे थ्री डाल दो, plus y is equal to five, तो therefore y is equal to five minus three, तो देयरफॉर y का वैल्यू हमें मिल जाएगा टू। आ गया आंसर, खत्म। Y का वैल्यू कितना आ गया, टू आ गया, करेक्ट है, three comma two is the correct answer. X का वैल्यू थ्री, y का वैल्यू टू आ गया। थोड़ा बड़ा, दो दो बार, पहली बार एक क्वेश्चन के अंदर दोनों बार हम लोग को साइमल्टेनियसली सॉल्व करना पड़ रहा है, सोचो, मतलब एक बार किया एम और एन का वैल्यू आया, एक और बार उसमें वैल्यू रिसब्स्टिट्यूट किया, वापस से कुछ इक्वेशन बन गया यार, फिर इक्वेशन को भी नया वापस से साइमल्टेनियसली सॉल्व किया, फिर हमारा आंसर आ गया थ्री कॉमा टू। करेक्ट है, क्लियर है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेना, हो सकता है ये क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ठीक है, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, question number three is your homework. ये क्वेश्चन नंबर थ्री आपके लिए होमवर्क है, आप लोग करना, ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, क्वेश्चन नंबर टू जैसा ही है, सॉल्व कर लेना, बहुत अच्छी तरीके से आंसर आ जाएगा। अब जाते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर क्या है भैया, क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत बड़ा क्वेश्चन है ये, इसको भी होमवर्क दे दूं क्या, बहुत बड़ा है। <laughs> चलो यार टेंशन मतलब करवाता हूँ, ठीक है, जितना हो सके करवाऊंगा, टेंशन मत लेना यार, आपके राहुल सर है, थक जाते हैं, कंटिन्यूस चौथा लेक्चर मेरा है ये, क्योंकि इसके पहले मैंने ट्वेल्थ का, इलेवंथ का, टेंथ का ऑलरेडी एक बना दिया है, और ये चौथा लेक्चर है, एनर्जी लेवल डाउन है, लेकिन टेंशन मत लेना, आपका एनर्जी, राहुल सर का एनर्जी ना आपके वजह से आ जाता है, क्योंकि मैं, मैं देख तो नहीं पा रहा हूँ आपको, ये वीडियो रिकॉर्डेड जा रहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कैमरे के पीछे जब आप ये वीडियो देखोगे और जो मेरी बातें सुनोगे ना, उस टाइम पे आपको रियलाइज होगा कि मतलब दो साल से अकेले पढ़ाना और आज भी ऑलमोस्ट सब चीज़ें अकेले करता हूँ, कि एक बहुत बड़ी बात है दोस्तों। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ मैं, तो again thank you so much, आप लोग मुझे अप्रिशिएट करते हो इतना, thank you so much for that. ऐसे ही प्यार दिखाते रहो तो एनर्जी अपने आप आती रहेगी, ठीक है। चलो आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर। यहाँ पे थ्री एक्स प्लस वाई, यहाँ पे थ्री एक्स माइनस वाई है, तो लेट मान लेता हूँ, let one upon three x plus y को मैं मान लेता हूँ एम, और one upon three x minus y को मान लेता हूँ एन, मान लिया। तो ये क्या हो जाएगा, ये one upon three x plus y है ना, तो इसको एम मान लूंगा तो ये डायरेक्ट हो जाएगा m, one upon three x minus y को क्या माना मैंने एन, तो ये एम प्लस एन हो गया is equal to three by four, ठीक है, ये हो गया m is equal to three by four, बराबर है क्या? हाँ हाँ, इसमें क्या कर सकता हूँ, ये थ्री बाय फोर तकलीफ देगा ना, मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, ये फोर को मैं थ्रू आउट मल्टीप्लाई करता हूँ, तो ये क्या बन जाएगा four m plus four n is equal to three बन जाएगा, और इसको मैं मान लेता हूँ equation number one. Okay friends, तो यहाँ पे आप देखोगे कि सेकंड जो है हमारे पास, सेकंड क्या है, one upon two three x plus y minus one upon two three x minus y. तो एज हम लोग क्या माना, एक चीज हमने मान रखा था ऑलरेडी कि one by three x plus y is equal to m था और one upon three x minus y जो था वो एन था। तो अब सिंपली यहाँ पे आप क्या करोगे कि one upon three x plus y क्या है, एम है ना, तो ये क्या हो जाएगा एक्चुअल में, ये हो जाएगा दोस्तों एम, ठीक है। सेकंड वाला देखो, यहाँ पे सेकंड वाला बता रहा हूँ, तो ये एम हो जाएगा और नीचे टू है तो ये हो जाएगा एम बाई टू, करेक्ट है। उसके बाद क्या है बीच में माइनस है, ये one upon two three x minus y है, तो ये one upon three x minus y जो है इसको हमने ऑलरेडी माना हुआ है एन, तो ये क्या हो जाएगा एन ऊपर और नीचे टू दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा n by two and that will be equal to कितना है, नीचे दिया हुआ है माइनस वन बाई एट, आगे दिया हुआ है ना माइनस वन बाई एट, तो ये हो जाएगा, करेक्ट है। यहां तक समझ में आया, कोई डाउट नहीं होगा। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करोगे, सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है, तो अगर नीचे डिनोमिनेटर सेम है यानी एलसीएम टू आ रहा है तो करेक्ट है, तो ऊपर डायरेक्ट क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा ऊपर m माइनस एन और नीचे क्या आ जाएगा टू हो जाएगा and that will be equal to minus one by eight.
ये टू उधर चला जाएगा इक्वल के पास, माइनस वन बाई एट के पास, तो ये क्या बन जाएगा, m minus n is equal to minus one by eight multiply by two by one. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, क्रॉस मतलब जो सिंप्लीफाई हो रहा है, कैंसिल हो रहा है, वो कर दो, तो टू वन टू होता है, टू फोर एट होता है, ये कैंसिल हो गया। तो हमारे पास एक्चुअली एक नया इक्वेशन बन रहा है, क्या बन रहा है, ये बन रहा है m minus n that will be equal to, ऊपर क्या बच रहा है माइनस वन, नीचे बच रहा है फोर, तो ये एक्चुअली क्या बन रहा है m minus n is equal to minus one by four. इसको हम लोग और भी अच्छी तरीके से सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, ऑलरेडी एक इक्वेशन तो हमें मिला हुआ है, क्या है four m plus four n is equal to three, इसको भी सेम कर सकते हैं ना, नीचे फोर है तो इसको मल्टीप्लाइंग थ्रू आउट हम करेंगे, तो ये फोर एम के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये बन जाएगा फोर एम, करेक्ट है, बीच में माइनस है, ये फोर एन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो बन जाएगा बीच में माइनस फोर एन, और ये इज इक्वल टू क्या बन जाएगा माइनस वन। समझ में आ रहा है? तो ये क्या बन गया, एक नया इक्वेशन बन गया, इसका नाम मैं रख देता हूं इक्वेशन नंबर टू। क्या नाम रख दिया मैंने, इक्वेशन नंबर टू रख दिया। समझ में आ रहा है यहां तक? अब नेक्स्ट स्टेप, ये जो पहला इक्वेशन था, ये दूसरा इक्वेशन था, ये दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व करना है हम लोग को, तो एक के नीचे एक लिख देता हूं मैं। पहला इक्वेशन का नाम है मेरा four m plus four n is equal to three है, ये पहला इक्वेशन है मेरा, करेक्ट है। और दूसरा वाला जो अभी अभी निकाला हमने four m minus four n is equal to minus one है, ये दूसरा इक्वेशन है। आप दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व करना पड़ेगा। अगर आप ये दोनों इक्वेशन को ध्यान से देख रहे हो तो आपको एक चीज रियलाइज हो रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे ये फोर एन और ये minus four n automatically cancel out हो रहे हैं, मतलब इस चीज को हमें क्या करना पड़ेगा, एडिशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्लस का सिंबल डालेंगे, तो थ्री माइनस वन मतलब थ्री प्लस माइनस वन कितना होता है, three minus one that will be equal to two, यहाँ पे इक्वल है, ये four n minus four n cancel हो गया और ये फोर एम प्लस फोर एम क्या हो जाएगा, एट एम हो जाएगा। तो यहाँ से मुझे एक वैल्यू मिल जाएगा m is equal to two by eight, ठीक है। तो हमारा m का वैल्यू यहां से मिल गया दोस्तों वन बाय फोर। क्या मिल गया, m का वैल्यू मिल गया वन बाय फोर। इतना तो समझ में आ गया, बहुत बेसिक चीज है। M का वैल्यू वन बाय फोर आ गया। अब सेम उसी प्रकार n का वैल्यू हमें निकालना पड़ेगा, तो n का वैल्यू चलो निकालते हैं, किसमें डालू, put in equation number one. हम क्या कर रहे हैं, कोई एक इक्वेशन में डाल रहे हैं, तो put in equation number one क्या है, four m plus four n is equal to three है। M का value four one by four है, तो m के जगह पे क्या लिखूंगा, वन बाय फोर, तो ये हो जाएगा m sorry four multiply by one by four plus four n वैसे का वैसे इज इक्वल टू थ्री। अब यहाँ पे कुछ कैंसिल आउट हो रहा है क्या, देखो ये फोर और फोर कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या बचेगा, सिर्फ यहाँ पे वन बचेगा, तो one plus four n is equal to three. Next step, next step देखो, four one plus four n is equal to three, यानी कि therefore four n is equal to one, three के पास जाएगा तो माइनस हो जाएगा, करेक्ट है। तो यहाँ पे हो जाएगा four n is equal to three minus one, तो therefore four n is equal to two and therefore n will be equal to two by four. तो यहां से मुझे मिल जाएगा n is equal to one by two, n का वैल्यू मिल गया वन बाय टू। तो यहाँ पे m वन बाय फोर मिला, n वन बाय टू मिला, तो आंसर आ गया क्या यहाँ पे, नहीं। अब यहाँ पे एक और क्रिटिकल चीज है जो हमेशा से हमको करना होगा, क्या कि हमने अगर सब्स्टिट्यूशन लिया हुआ है one by three x plus y को m माना है, one by three x minus y को n माना है, तो इसको वापस से रीसब्स्टिट्यूट करना वेरी इंपॉर्टेंट। तो हम क्या करेंगे, इसको रीसब्स्टिट्यूट करेंगे, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, इन दोनों का जो ओरिजिनल सब्स्टिट्यूशन है क्या है, हमने माना था कि one by three x plus y जो था उसको मैंने m माना हुआ था और one by three x minus y को मैंने n माना हुआ था, करेक्ट है, यही माना था। अब उसमें वैल्यू डाल दो, तो one by three x plus y ठीक है, one by three x plus y is equal to क्या है, एम है, एम का वैल्यू क्या है, वन बाई फोर है, ठीक है, one by three x minus y is equal to n का वैल्यू कितना है, वन बाई टू। इसको सॉल्व कर सकते हैं क्या, ये एक नया इक्वेशन देगा, फिर वो नए वाले इक्वेशन को भी फिर से साइमल्टेनियसली सॉल्व करना पड़ेगा। देखो कितना बड़ा हो रहा है, और इसीलिए तो यार तीन से चार मार्क्स का आता ही एग्जाम में, करेक्ट है। तो आपको इसको सॉल्व करना आना चाहिए। तो अब इसको करेंगे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो ये फोर मल्टीप्लाई बाय वन फोर हो जाएगा, that will be equal to ये मल्टीप्लाई बाय वन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस वाई, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे two multiply by one two is equal to three x minus y, तो ये क्या बन जाएगा, इक्वेशंस बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे, ये बन जाएंगे three x plus y is equal to four, और ये बन जाएगा हमारा three x minus y is equal to two, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, ये दोनों को एक के नीचे रख के साइमल्टेनियसली सॉल्व करूंगा, ठीक है। स्पेस खत्म हो गया, नया नया पेज ले लेता हूं मैं, नया पेज ले रहा हूं, ठीक है। मेरे पास क्या दो इक्वेशन है, लिख लो यहाँ पे। सबसे पहला इक्वेशन क्या है, three x plus y is equal to four, ठीक है, three x plus y is equal to four, इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर, क्या मानू बताओ, मैंने ऑलरेडी कहां तक माना हुआ है, इक्वेशन दो ही माना है ना अभी तक, ठीक है ना। इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है, इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर थ्री। और दूसरा क्या है, three x minus y is equal to two, three x minus y is equal to two, इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर फोर। इसको साइमल्टेनियसली सॉल्व करना है, कोएफिशिएंट सेम है क्या, बिल्कुल सेम है, तो इसको डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं। क्या करना पड़ेगा मुझे, ये y और y कैंसिल करने के लिए मुझे प्लस करना पड़ेगा, तो ये फोर प्लस टू सिक्स हो जाएगा, that will be equal to ये y plus y y minus y cancel हो गया, ठीक है। और यहाँ पे three x plus three x जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, that will be equal to six x, ठीक है, क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स हो जाएगा। तो देयरफॉर यहाँ पे हमें x का वैल्यू मिल जाएगा, तो x will be equal to six upon six, तो देयरफॉर हमको x का वैल्यू मिल गया कितना, वन। कितना मिल जाएगा, x का वैल्यू वन मिल जाएगा, करेक्ट है। एक बार x का वैल्यू आ गया तो y का वैल्यू तो निकाल सकते हैं ना, कैसे निकालेंगे, किसी एक में डाल दो। तो मैं क्या करता हूं यहाँ पे put in equation number three, three क्या है हमारा, three x plus y is equal to four है, इसमें मुझे x का वैल्यू वन मिला हुआ है तो डाल दो, तो थ्री एक्स के जगह पे one plus y is equal to four, तो three plus y is equal to four, therefore y will be equal to four minus three, तो therefore y will be equal to one. तो आ गया दोस्तों finally answer, x is equal to one और y is equal to one, one comma one is the answer. तो दोस्तों आपको बता नहीं सकता, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं हुई थी करेक्ट आंसर निकाल ले। और आपको भी ऐसा ही फीलिंग होगा जब आप अपने एग्जाम में इतने बड़े क्वेश्चन को, चार मार्क्स वाले तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन को, इतने बड़े क्वेश्चन को जिसको कराने में मुझे लगभग आधा घंटा लग गया, तो आप लोग जब इसको सॉल्व कर लोगे और करेक्ट आंसर निकाल लोगे तो आपको कितनी खुशी होगी। करेक्ट है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि यार ये आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आई होप हर चीज मैंने करा दिया। आज हम एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं कि हमने देख लिया क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे कंप्लीट करा लिया, ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू, बिल्कुल बिल्कुल सब चीज हमने ऑलमोस्ट करा दिया है दोस्तों, तो बिल्कुल चिंता करने की बात नहीं है। तो ये हमारा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो जाता है। और जैसे मैंने बताया कि तीसरा एग्जांपल आपके लिए मैंने छोड़ा है, होमवर्क है, वो तो जरूर से कर लेना। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है और एक प्रैक्टिस सेट जो हमारा वन पॉइंट फोर है ये भी समाप्त होता है। क्लियर है?
खत्म हो गया। अब एक ही प्रैक्टिस सेट बचा है जो कि है 1.5। मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ एक लेक्चर लगेंगे और, और मैं इसको पूरा कंप्लीट करा दूंगा। तो आप लोगों को क्या करना है, बस थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सा सपोर्ट और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करते रहना, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करना, वीडियो पसंद आया अच्छा लगा है तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि शेयर करना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर आप शेयर नहीं करोगे तो लोगों को पता नहीं चलेगा कि हम यहाँ पे कितनी मेहनत कर रहे हैं और आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ चीज यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आप लोगों का कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर हो सके, ठीक है। और अगर फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में आपको जब भी वीडियोस आएंगे तो नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जब भी मिलेंगे जल्दी हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.